आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह को सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई है। ये बड़ी खबर इस वक्त पर इस लिहाज से भी है कि खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अब तिहाड़ जेल में बंद हैं, यानी कि अभी आने वाले कितने समय तक उन्हें तिहाड़ में रहना होगा, जेल में रहना होगा, ये कोई नहीं जानता। लेकिन आज ये सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आई है कि संजय सिंह को बहुत बड़ी राहत मिली है। सबसे पहले मैं आपको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जब ये जमानत दी गई है, कुछ अहम पॉइंटर्स के सामने आए हैं, तीन बिंदु मुख्य तौर पर, वो जरा बता देती हूं। पहले तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये कहा गया है कि जो ये जमानत है इससे मिसाल ना माना जाए और साथ में ये भी बताया गया कि ईडी ने इस जमानत का विरोध नहीं किया है। अब ऐसे में जैसे ही खबर निकलकर सामने आई तो सबसे बड़ा सवाल ये उठा कि आखिर एक सौ इक्यासी दिन तक जेल में रहने के बाद संजय सिंह को अचानक ऐसा क्या हुआ कि जमानत मिल गई और क्यों इस बार ईडी ने विरोध नहीं किया है। मैं आपको बता दूं कि अब से थोड़ी देर के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बाकायदा होने वाली है, आतिशी की तरफ से की जाएगी और इसमें अब जरूर इसे एक बड़ा मुद्दा बनाने की कोशिश की जाएगी कि देखिए संजय सिंह तो बिल्कुल सही थे, यानी कि जो आरोप इससे पहले भी आम आदमी पार्टी के तमाम नेता ईडी सीबीआई पर लगाते रहे हैं, एक बार फिर से वो मुखरता से लगाए जाएंगे। अब मैं आपको ये भी बता दूं, अक्टूबर 2023 का वो वक्त था जब संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई थी। उससे पहले कई बार छापेमारी हुई। इस पूरे जो कथित शराब घोटाला है उसको लेकर बहुत समय से जांच पड़ताल चल रही थी और यही फिर नतीजा हुआ। आप देखेंगे कि चाहे वो मनीष सिसोदिया हो, संजय सिंह हो और बाद में आते आते कैसे यहाँ पर अरविंद केजरीवाल की भी गिरफ्तारी हो जाती है। उन पर आरोप जिस वक्त क्या लगा था जब उनकी गिरफ्तारी हो गई थी वो भी मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ। हालांकि आपको याद होगा जब ईडी की तरफ से चार्जशीट दाखिल की गई थी तब संजय सिंह ने बड़ा हंगामा भी किया था। संजय सिंह की तरफ से कहा गया था कि मेरा नाम चार्जशीट में गलती से लिखा गया है, जबकि ईडी ने इस पर सफाई देते हुए बाद में ये कहा कि चार जगह बाकायदा संजय सिंह का नाम लिखा हुआ है, एक जगह बताया कि गलती से संजय सिंह का नाम लिख दिया, लेकिन बाकी तीन जगह जहां ईडी की चार्जशीट में संजय सिंह का नाम था उससे बिल्कुल सही बताया गया। और बाद में जो सबसे संगीन आरोप लगा वो बयासी लाख रुपए का चंदा लेने का जिक्र इसमें किया गया। आपको बता दें कि उसके बाद जब ये जांच पड़ताल आगे बढ़ती चली गई तो फिर संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई और एक सौ इक्यासी दिन, ये बहुत लंबा वक्त उन्हें जेल में बिताना पड़ा और आखिरकार एक राहत भरी खबर संजय सिंह के लिए सामने आई। लेकिन इस लिहाज से भी इसको समझना होगा कि संजय सिंह की जमानत के बाद अब सवाल ये है कि क्या अरविंद केजरीवाल को भी इसी तरह राहत मिलने वाली है। लेकिन अगर आप टाइम ड्यूरेशन देखेंगे तो संजय सिंह को भी एक सौ इक्यासी दिन का वक्त लग गया, तो क्या अरविंद केजरीवाल को भी इतने ही दिन क्या जेल में रहना होगा? और बाकी जो आम आदमी पार्टी के बड़े कद्दावर नेता हैं जो इस पूरे मामले में फंसते चले जा रहे हैं, क्या उन्हें भी अभी इतना ही इंतजार करना होगा? इन सब के बीच में आज सबसे बड़ा सवाल यही है जो अब, अब इसको लेकर बहुत सारी राजनीतिक जो प्रतिक्रियाएं हैं वो भी आनी शुरू हो चुकी हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि ईडी ने बेल का विरोध नहीं किया और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से लंबे समय के बाद आखिर कैसे संजय सिंह को जमानत मिल जाती है। लेकिन मैं आपको यह भी बता दूं कि ऐसे वक्त में जब ये खबर सामने आई, ईडी सूत्रों ने दावा किया कि अरविंद केजरीवाल ने जब कई सारे सवाल जवाब हुए तो आतिशी का भी नाम लिया और सौरभ भारद्वाज का भी नाम लिया। ये कहा गया कि विजय नायर से मेरा कोई लेना देना नहीं था, विजय नायर अगर किसी को रिपोर्ट करते थे तो ये दो चेहरे थे, यानी कि आतिशी और सौरभ भारद्वाज। और जब अरविंद केजरीवाल ये कहते हैं कि वो जेल में रहकर सरकार चला लेंगे तो कहीं ना कहीं बाहर ये माना गया कि आतिशी और सौरभ भारद्वाज, चूंकि वो बहुत मुखरता से, चाहे केजरीवाल जब जेल में है तब भी बाहर सारा मैनेजमेंट उनका संभाल रहे हैं, खास तौर पर आ, कैसे इस, इस मुद्दे को बड़ा बनाना है इसकी कोशिश में आतिशी और सौरभ भारद्वाज हैं। तो क्या अब ये माना जाए, ये एक बड़ा सवाल है कि जब संजय सिंह यहां से बाहर आ रहे हैं, ऐसी सूरत में जब अगर आतिशी और सौरभ भारद्वाज की मुश्किलें बढ़ती हैं या फिर कोई भी सूरत, तो एक सवाल ये भी है क्या संजय सिंह को कोई बड़ी जिम्मेदारी भी क्या यहां से मिल सकती है? क्या क्या हो सकता है खुद अरविंद केजरीवाल संजय सिंह को कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंप दे? क्योंकि अगर इस वक्त आप मौजूदा स्थिति देखेंगे तो बार बार चाहे आप एलजी का दखल इसमें देख लीजिए, इसको लेकर यही कहा जा रहा है कि ये बिल्कुल संभव नहीं है कि अरविंद केजरीवाल जेल से सरकार चला लें, तो इस्तीफे की बार बार यहां से मांग भी की जा रही है और बहुत स्ट्रांग तरीके से इसे उठाया जा रहा है। तो अब ऐसे वक्त में जब संजय सिंह बाहर आने की, अब चूंकि उन्हें बेल मिल गई है, संजय सिंह अब जेल से बाहर आ रहे हैं, तो क्या दिल्ली में कोई बड़ी जिम्मेदारी भी संजय सिंह को मिल सकती है क्या? ये सबसे बड़ा सवाल भी है और इस पर नजर भी हमारी बनी रहेगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइए और न्यूज़ 18 इंडिया के यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए।